हलो मैं अंजली गठाने वेलकम टू मैं चैनल आज हम देखेंगे टोमेटो सूप बहुती इजी मेधर से हम आज बनाएंगे तो चलिए देखते हैं हमें इस तरह के टमाटर चाहिए यह जूसी होते हैं और टेस्टी भी होते हैं और लगेगी सैलरी सैलरी का बिल्कुल हमें एक इंच का टुकडा लगेगा बिल्कुल इतना से हम सैलरी का इतनी हम सैलरी लेंगे और एक प्याज और आधा इंच का टुकडा अधरक का और चार प इस तरह हैं और टमाटर को भी सबसे पहले हम एक चमच बटर ने डाल देते हैं अद्रक लसुज प्याज और तमाटर और यह चैलरी है चैलरी से बहुती बढ़िया टेस्ट आएजी बिल्कुर रेस्टोर्ण जाएजी है तमाटर को हम अच्छे से पका लेते हैं अच्छे से पका लेते हैं अच्छे से पकने लेते हैं अब हम इसमें एक चममच शक्कर काली मिर्च और थोड़ो सा मिर्ची पाड़ा अच्छे से और वो मिनित हम पका लेते हैं धब कर इसके रख लेते हैं अब हम इसे देख लियाते हैं अब थोड़ सा पावजी पुशर से आप इसे मैश कर लेजिए मैंने ग्याज बंग कर दिया है। अब मpected थन्डा होने कि पास मिनित थन्डा होने देते हैं फिर मिक्सी मेंसे निकाल लेते हैं इसे को भी हम इसे मिक्सी के पॉट में निकाल लेते हैं थोड़ा-थोडा करकर डालिए tire इसमें थोड़ा सा पाने अब हम इसे पिस लेते हैं अब हम इसे थोड़ा गाड़ा और हो गया है अब हम इसमें डालेंगे यहां पर मैंने स्टेनर रखी है इसे चाल लेते हैं इस तरह से यह अच्छे से चाल लेंगे इस तरह से मैं मैं पूरे टमाटर को चाल लेते हूं बहुत ही अच्छा हो जाता है और बहुत इसी बेदर है इस तरह से आप करते हो तो टेस्ट भी बहुत बढ़िया आजाती है और कुछ राइता भी नहीं है एकदम से सब निकल के आजाता है आपको ऐसा लगे थोड़ा गाड़ा हो गया तो पानी डाल सकते हैं, एक पीसे बॉइल आने देते हैं, अब इसमें बॉइल आ गया है, इसमें दो चमज टोमेटो सॉस डाल पर हुआ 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 और एक चमज, थोड़ा सा बटर डाल रही हुआ, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आए गी, सपोज आपका सूप ज़्यादा पतला हो गया है, तो आप कॉन फ्लावर डाल के उसे गाड़ा कर सकते हैं, इस तरह आप प्रॉपर बनाएं, कॉन फ्लावर डालने के जरूरत ही न तरह से हमारा सूब अभी रेडी है, सर्विंग दॉल में निकाल लेते हैं, इससे निकाल लेते हैं, क्रोटन से लोड़ी से बटर डाल के मैंने इसे शालो फ्राय कर लिये हैं, हमारा सूप रेडी है, क्रीम और इसमें थोड़ा सा क्रीम, आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर सब्सक्राब करें, और बेल आइकन को क्लिक कीजिए, तकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी, उसका नॉटिफिकेशन आपको आता रहेगा, थैंक यू,